इलाहाबाद हाईकोर्ट में बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव ने शपथ पत्र दाखिल कर बताया है कि प्राथमिक विद्यालयों के सरप्लस अध्यापकों के समायोजन और स्थानांतरण का कार्य अब 11 सितंबर के बाद होगा। इस दौरान छात्र शिक्षक अनुपात के आकलन के आधार पर शिक्षकों की सूची तैयार की जाएगी। पहले संबंधित अध्यापक की आपत्ति ली जाएगी तथा उसके निस्तारण के बाद ही स्थानांतरण किया जाएगा। कोर्ट ने याची को सरकार के शपथ पत्र का जवाब दाखिल करने के लिए समय देते हुए अगली सुनवाई की तिथि 14 अगस्त नियत की है और तब तक स्थानांतरण पर लगी रोक बढ़ा दी है। नीरजा और 50 अन्य अध्यापकों की याचिका की सुनवाई न्यायमूर्ति एस डी सिंह तथा न्यायमूर्ति डोनादी रमेश की खंडपीठ कर रही है। प्रकरण बेसिक विद्यालयों में छात्र शिक्षक अनुपात के आधार पर शिक्षकों की ज़िले के भीतर ही समायोजन की प्रक्रिया से जुड़ा है। कोर्ट को बताया गया है कि सबसे पहले 30 जून 2024 की स्थिति के अनुसार विद्यालयों में छात्र अध्यापक अनुपात तय किया जाएगा। उसके लिए वास्तविक प्रयास किए जाएँगे तथा इसके आधार पर यह तय होगा कि किस किस विद्यालय में अध्यापकों की संख्या छात्रों के अनुपात में अधिक है और कहाँ कम है। इसके बाद उन शिक्षकों की पहचान की जाएगी जिनको समायोजित किया जाना है। यह ज़िले में उनकी वरिष्ठता के आधार पर तय होगा।